ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे आपके अपने चैनल Nitya Sadhna में आपका स्वागत करते हैं। तो दोस्तों आज हम लेकर के आए हैं होली वाले दिन। होली वाले दिन इसे लाना घर कभी मत भूलिएगा, जन्म जन्मांतर की गरीबी आपको मिटा देगा। अगर यह चीज़ आप होली वाले दिन ले आते हैं तो कितना भी आप गरीब हों, पैसे की जितना भी किल्लत हो, यह गरीबी आपकी दूर हो जाएगी। और कौन सी ऐसी तीन चीज़ें हैं जिसे भूल करके भी Holika Dahan में कभी भी नहीं डालना चाहिए, और कौन से ऐसे उपाय हैं जिसे Holika Dahan के दिन जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों यह सब जानकारी आपको इस वीडियो में प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों जानते हैं कि होली का त्यौहार पूरे साल में एक बार मनाया जाता है। होली का त्यौहार पूरे देश में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है और होली का त्यौहार बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक माना जाता है। अगर होली वाले दिन अगर हम कुछ उपाय कर लेते हैं तो हमारे घर में सुख शांति पूरे साल बनी रहती है। तो दोस्तों आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों शास्त्र की अगर माने तो शास्त्र के अनुसार टूटा हुआ गन्ना यानी खराब गन्ना कभी भी अग्नि में नहीं डालना चाहिए, Holika Dahan में कभी भी नहीं डालना चाहिए। और Holika Dahan में यानी होली वाले आग में कभी भी पवित्र चीज़ें ही डालनी चाहिए, टूटा फूटा गन्ना नहीं डालना चाहिए। जो पत्ती लगा हुआ हुआ साबुत गन्ना हो उसी को डालना चाहिए और एक गन्ना कभी भी अग्नि में नहीं डालना चाहिए। दो, पाँच, सात गन्ना ही आपको Holika Dahan में डालना चाहिए। इन चीज़ों का ध्यान देना चाहिए। यह उपाय आपको ज़रूर कर लेना चाहिए। दोस्तों सूखा हुआ नारियल ले लें, सूखा हुआ नारियल लेकर के टूटा फूटा ना हो, ख़राब ना हो, सूखा हुआ नारियल आप ले लें और अपने पूरे परिवार से उसको स्पर्श करा करके और अग्निकुंड में डाल दें, यानी Holika Dahan में इसे डाल दें। आपकी परेशानियां दूर हो जाएंगी, पूरे परिवार की परेशानियां दूर हो जाएंगी। यह Holika Dahan वाले दिन आप इस उपाय को जरूर कर लेना चाहिए। अगर आपको बुरे ख्याल आ रहे हों, आपको भय लग रहा हो, तो पूजा में जो प्रयोग होता है, सूखा नारियल ले लें, थोड़ा सा सरसों ले लें और काले तिल थोड़ा सा लेकर के और अपने सिर पर सात बार वार करके और Holika Dahan में इसे डाल दें। ऐसा करने से बुरे ख्याल आपके दूर हो जाएंगे, भय जो लग रहा है वो दूर हो जाएगा। इस उपाय, यह आजमाया हुआ उपाय है, इस उपाय को जरूर कर लें। दोस्तों और होलिका में दोस्तों इसको ज़रूर करना चाहिए, होलिका में नई फसल ज़रूर आपको अर्पित करनी चाहिए। होलिका में गेहूं की बालियां ले लें, जौ की बालियां ले लें, हरा चना ले लें, इसे ज़रूर अर्पित करना चाहिए। इससे घर में सुख शांति बनी रहती है और कभी भी अन्न धन की कमी नहीं होती है। दोस्तों, जो आप होली के त्यौहार पर गोझिया बना रहे हैं उसे ज़रूर Holika Dahan में अर्पित करना चाहिए। उसके बाद ही गोझिया को खाना चाहिए, जूठा करना चाहिए। दोस्तों, गोझिया कभी भी लेके जाएं तो एक की संख्या में नहीं ले जाना चाहिए, दो, पाँच, सात ले जा कर के वहाँ ज़रूर चढ़ाना चाहिए। जो भी चीज़ आपके घर बन रहा हो उसे ले जा कर के थोड़ा सा उसमें ज़रूर अर्पित करना चाहिए, उसके बाद ही उसका सेवन करना चाहिए, जिससे कि घर में अन्न धन की कभी कमी नहीं होती है। और दोस्तों, आप एक चीज़ का ध्यान दें, Holika Dahan में गाय से, गाय के गोबर से बना हुआ उपला जरूर डालने चाहिए। Holika Dahan में कच्चे चावल जरूर अर्पित करना चाहिए, जो टूटा फूटा ना हो, खंडित ना हो, ले जा कर के थोड़ा सा चावल उसमें ज़रूर अर्पित करना चाहिए। इससे घर में अन्न धन की कभी कमी नहीं होगी और आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। दोस्तों, माता जी को गुझिया का भोग लगा करके ही गुझिया खाना चाहिए। आप ले जा कर के उसमें दो, दो गोझिया, पांच गोझिया, सात गोझिया जरूर अर्पित करें, Holika Dahan में अर्पित कर लें, उसके बाद में उसका सेवन आप कर सकते हैं। इस दिन एक चीज़ का ध्यान दें दोस्तों, इस दिन गाय को गोझिया जरूर खिलाना चाहिए। आप तो जानते हैं गाय में, गाय के अंदर तैंतीस कोटि देवी देवताओं का वास होता है। इस वजह से गाय को आप गोझिया खिला लें, उसके बाद आपको गोझिया का सेवन करना चाहिए। दूसरी चीज़ मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, होलिका के दूसरे दिन यानी अगले दिन आपको इस उपाय को जरूर कर लें। होलिका के यानी जिस दिन आप रंगों वाली होली मनाते हैं उस दिन होलिका के राख को अपने घर जरूर लेना, ले आना चाहिए और ले आकर के पूरे परिवार के मस्तक पर जरूर उस राख को लगाना चाहिए। अगर ऐसा आप करते हैं तो आपसे नज़र दोष, बुरे सपने आना, बुरी साए आपसे दूर चले जाएंगे। आपके ऊपर तंत्र मंत्र का प्रयोग अगर कोई कर रहा है तो वह आप पर असर नहीं करेगा। तो मस्तक पर जरूर लगाना चाहिए और उस राख को ले आकर के और एक काला कपड़े में बांध करके और अपने चाहें तो दुकान के गले में रख सकते हैं या अपने घर के तिजोरी में रख सकते हैं। इससे धन की बढ़ोतरी होगी, नकारात्मक ऊर्जा आपके घर से दूर होगा। यह उपाय आपको जरूर कर लेना चाहिए। दूसरी चीज़ें मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, इस दिन किसी से भी सफ़ेद चीज़ें नहीं लेनी चाहिए। अगर कोई आपको सफ़ेद चीज़ें दे रहा है या खिला रहा है तो ऐसा आपको नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इस दिन बहुत से टोने टोटके लोग करते हैं, तो इससे आपको बचे रहना चाहिए। और अगली चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, इस दिन मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। ऐसे करने वाले लोगों को नरक का भागी बनना पड़ता है, नरक भोगना पड़ता है। होली का त्यौहार भगवान कृष्ण को अति प्रिय है और होली का त्यौहार ब्रज से ही शुरुआत होती है और इस दिन होली का त्यौहार पूर्णिमा के दिन मनाया जाता है। और पूर्णिमा के दिन जो व्यक्ति, जो मनुष्य दोस्तों स्त्री का अपमान करता हो, मांस मदिरा का सेवन करता हो, किसी नशीली चीज़ों का सेवन करता हो, तो उसे नरक का भागीदार बनना पड़ेगा। चाहे वो कितना भी बड़ा आदमी हो, उसे नरक भोगना पड़ता है। तो दोस्तों इस दिन मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। होली का त्यौहार बड़े ही धूमधाम से मनाना चाहिए। इस दिन सात्विक चीज़ें ही खानी चाहिए, क्योंकि इस दिन पूर्णिमा का तिथि भी रहती है। दूसरी चीज़ मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, इस दिन सफ़ेद चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए। भूल करके भी सफ़ेद चीज़ें होली के दिन जैसे दूध, दही, चीनी, इन सब चीज़ों का सेवन आप कर सकते हैं, लेकिन दान किसी को नहीं देना चाहिए, क्योंकि अगर इन चीज़ों का आप दान करते हैं तो कुंडली में शुक्र ग्रह कमज़ोर होता है, शुक्र ग्रह क्रम कमज़ोर होता है, इसलिए इन चीज़ों का आप दान न करें। दूसरी चीज़ें बताना चाहूँगा दोस्तों, इन तीन चीज़ों को कभी भी भूल करके भी Holika Dahan में नहीं डालना चाहिए। इन चीज़ों को आप ध्यान दें दोस्तों। खंडित चीज़ें, कोई भी चीज़ आप उसमें अर्पित कर रहे हैं तो खंडित और ख़राब चीज़ें उसमें नहीं डालना चाहिए। उसमें एक चीज़ का और ध्यान देना चाहिए दोस्तों, पुराने कपड़े, प्लास्टिक उसमें नहीं डालना चाहिए। उसमें तीसरी चीज़, उसमें जूते, चप्पल, अपवित्र चीज़ें कभी भी होलिका में नहीं डालना चाहिए। इन सब चीज़ों का दोस्तों ध्यान देना चाहिए। तो वीडियो आपको कैसी लगी, जानकारी आपको कैसी लगी, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।